Hello everyone, a very very good evening. मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Adda247 पर। और आज जितने भी पिछले दिन इन छुट्टियों की वजह से, क्रिसमस की वजह से जो हम Current Affairs नहीं कर पाए थे, आज हम सारे Current Affairs कवर करने वाले हैं, starting from twenty second of December till today, यानी 22 दिसंबर से 26 दिसंबर के जो इंपॉर्टेंट Current Affairs है वो सारे आज हम करने वाले हैं। और क्योंकि Current Affairs ज़्यादा हैं तो क्वेश्चंस भी ज़्यादा होंगे, तो क्वेश्चंस भी मैं एक्स्ट्रा लेकर आई हूँ लास्ट में प्रैक्टिस करने के लिए। कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जो न्यूज़पेपर खोल के ही मैं आज आपको पढ़ाने वाली हूँ, तो मिंट भी पढ़ाने वाली हूँ, आर्टिकल्स भी करने वाले हैं, पीपीटी से भी पढ़ने वाले हैं और क्वेश्चंस भी करने वाले हैं। So, so today is going to be really really important session. तो एक बार फटाफट आप सभी लोग सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और Adda247 का ऐप जो है वो भी डाउनलोड कर लीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक बार तुरंत, अ, ज्वाइन कर लीजिए एंड, uh, let people know कि क्लास एक बार शुरू हो गई है, सो that सभी लोग यहाँ पर आ जाए और ज्वाइन कर ले। उसके बाद शुरू करते हैं हम आज का अपना इंपॉर्टेंट सेशन। बट उससे पहले अगर आपका कोई भी डाउट हो किसी को भी किसी चीज़ के भी रिगार्डिंग, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और we start और एल्स we start. चलिए, all right, so people have started joining. मैं वेट ही कर रही थी। <clears throat> 5:58 पे ही ज्वाइन कर लिया करो ताकि मुझे ऐसे वेट ना करना पड़े रुक के, है ना। 5:58 पे ही आप सभी लोग ज्वाइन कर लिया करो, मैं टाइम से ही आ जाती हूँ। चलिए जी, तो आज हम बहुत सारी एज यूजुअल बहुत सारी न्यूज़ हम पढ़ने वाले हैं। ये पढ़ेंगे और उसके बाद ये भी न्यूज़ पढ़ेंगे क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं तो काफ़ी सारी न्यूज़ हम पढ़ने वाले हैं। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। पहली न्यूज़ है हमारी दीनदयाल अंत्योदय योजना national rural livelihood mission day N R L M. Recently ministry of rural development ने साइन किया है एक अग्रीमेंट, एक एमओयू साइन किया है रिलायंस के साथ। रिलायंस का जो जियो मार्ट है, आप सभी ने, आप सभी गए भी होंगे, उसके साथ to on board day NRLM self help group. उनको बोला है कि आप भी इसको ज्वाइन कर लीजिए, आप इसमें आ जाइए और इसको हम मिलके आगे बढ़ाते हैं। Day NRLM self help groups का जो ये, अ, अ, प्रोजेक्ट है इसको मिलकर आगे बढ़ाते हैं। ये बात हो रही है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की और रिलायंस का जो जियो मार्ट है उन दोनों की। कोलैबोरेशंस और जितने भी हमारे अग्रीमेंट्स होते हैं, हमें सबसे पहले किन किन के बीच में अग्रीमेंट हुआ है वो याद रखना होता है और किस चीज़ के लिए हुआ है वो याद रखने होते हैं। ठीक है, चलिए अब डिटेल में हम देख लेते हैं कि यहाँ पर जितने भी एस एच जीज हैं, ठीक है, जितने भी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं, जो खुद की खुद एक ग्रुप बनाते हैं, खुद आपस में एक दूसरे की सहायता करते हैं, वो कुछ ना कुछ प्रोडक्ट्स तो बनाते ही होंगे। अपने प्रोडक्ट्स को वो और बेहतर तरीके से और ज़्यादा you know उनको मार्केट मिल सके, इसीलिए रिलायंस यहाँ पर आया है और इसीलिए रिलायंस उनको हेल्प करेगा उनका जो भी सामान है उसको बेचने के लिए, वो मार्केटिंग में है ना, उस चीज़ में जो है यहाँ पर मदद करने वाला है, जिससे डेफिनेटली एस एच जीज का भी जो एम्पावरमेंट है वो और ज़्यादा बढ़ने वाला है। ठीक है, सो मार्केट विजिबिलिटी ज़्यादा करने के लिए ही यहाँ पर इसको ज्वाइन करवाया गया है और इससे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ भी स्पेशली एस एच जीज़ की ज़्यादा बढ़ने वाली है और उनको ज़्यादा बेटर फ़ायदा भी मिलने वाला है। ठीक है, तो आप यहाँ पर ये देख भी सकते हैं, ये अग्रीमेंट जो है इस तरीके से हुआ था। अब क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि डे, day-NRLM के बारे में भी बता दीजिए, तो इसके बारे में भी देख लेते हैं। day-NRLM जो है ये योजना पॉवर्टी एलिविएशन यानी गरीबी को ख़त्म करने के लिए शुरू की गई थी। अगेन कैसे ख़त्म करना है ताकि हम लोगों को इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ दे सके कि जी ये चार तरीके हैं, इससे आप जाके ना कमा सकते हो। जब लोग कमाने लग जाएंगे तो ऑटोमेटिकली हमारी जो पॉवर्टी है वो एलिवेट होना भी शुरू हो जाएगी। 2011 में इसको लॉन्च किया गया था, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंतर्गत ये आता है। इसका गोल मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि हमें पॉवर्टी को रिड्यूस करना है, गरीबी को हटाना है, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना है और गरीबी को हटाने का एकमात्र सोल्यूशन यही है, या फिर आप बोल सकते हो सबसे बड़ा और सही सोल्यूशन यही है कि लोगों को रोजगार दीजिए, आप एम्प्लॉयमेंट दीजिए, है ना। So self employment, skill wage employment, ये सारी अपॉर्चुनिटीज हम इससे क्रिएट करना चाहते हैं। इसमें पुअर वुमन पर ज़्यादा फोकस किया जाता है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स पर ज़्यादा फोकस किया जाता है और रूरल पुअर पर ज़्यादा फोकस किया जाता है। इसके नाम में भी यहाँ पर आप देख सकते हैं रूरल लाइवलीहुड आता है, है ना। तो रूरल इंडिया पर ज़्यादा यहाँ पर फोकस किया जाता है, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है, as you can see here. Next है Indian Ocean Naval Symposium. सबसे पहले इंडियन ओशन की जब मैं बात करती हूँ तो ये वाला एरिया है जिसकी मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। इंडियन ओशन यानी ये, ये यहाँ पर जो एरिया पड़ता है इसको हम इंडियन ओशन आईओआर भी कहते हैं, इसको शॉर्ट फॉर्म में आईओआर भी बोलते हैं, which is Indian Ocean region, ठीक है। बहुत सारा ये जो सारे कंट्रीज हैं ये इंडियन ओशन जो हमारी रिम एसोसिएशन वाली कंट्रीज हैं, यानी इंडियन ओशन का जो भी पानी है जहां जहां ये जाता है, जो जो कंट्रीज उस पानी को या इंडियन ओशन को टच करती है उनको हम इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन बोलते हैं, ठीक है। तो ये कुछ अफ्रीका की कंट्रीज हैं, यहाँ पर मैडागास्कर है, कुछ इंडिया की कंट्रीज है, ईरान भी है इसमें, और यहाँ पर आपकी ये आसियान की कंट्रीज है जहां पर आपका कंबोडिया, थाईलैंड, वियतनाम आता है, ऑस्ट्रेलिया भी इसको टच करता है, और ये पापुआ न्यू गिनी वाले कुछ आइलैंड कंट्रीज हैं जो इंडियन ओशन को टच करते हैं, तो इसकी मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। रिसेंटली यहीं पर कुछ हुआ है, इसी रीजन में क्या हुआ है, Indian Ocean Naval Symposium हुआ है, आठवां एडिशन हुआ है नेवल सिंपोजियम का, या फिर आप ऐसा लगा लीजिए जिस तरीके से ये एक्सरसाइजेज होती रहती है ना अलग अलग कंट्रीज के बीच में, ऐसे ही नेवीज के बीच में एक एक्सरसाइज जैसा आप लगा लीजिए जो हुआ है रिसेंटली बैंकॉक थाईलैंड में, ठीक है।
सो, आपको लोकेशन याद रखनी है। इंडियन ओशन की जब मैं बात करती हूँ तो कौन से एरिया की मैं बात कर रही हूँ वो याद रखना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। सो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए याद रखना। वैसे तो बहुत डिटेल में आपसे इस टॉपिक के बारे में नहीं आएगा, हमारे यहाँ से भी बहुत सारे लोग जो हैं उसको अटेंड करने के लिए गए थे, ठीक है। तो इतना हम याद रखेंगे। IONS की अगर मैं बात करूँ तो 2008 में इसको शुरू किया गया था, ठीक है। और इसका जो है यहाँ पर इसका मतलब ही यही था कि जितनी भी यहाँ पर जो भी कंट्रीज़ हैं, ठीक है, इन कंट्रीज के साथ नेवी, नेवल एक्सरसाइजेज में या फिर नेवी या फिर मैरीटाइम सिक्योरिटी को और बढ़ावा देने के लिए हम इन सारे कंट्रीज के साथ जो है कोलैबोरेशन करें, इन सारे कंट्रीज के साथ जो है हम आ, कहीं ना कहीं मिलकर काम करें ताकि हमारा इंडियन ओशन रीजन को हम ज़्यादा सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सके, मैरीटाइम सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सके। मैरीटाइम यानी समुद्री जो सिक्योरिटी होती है वो हम प्रोवाइड कर सके बहुत सारे नेशन से भी, जैसे चाइना हो गया। हाँ, चाइना को तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ही ये कि आपने इस एरिया को इंडियन ओशन नाम कैसे दिया हुआ है, है ना, इंडिया का नाम वहां पर क्यों आया हुआ है, ठीक है। अच्छा, हम आपको बोल रहे हैं कि आपने क्यों साउथ चाइना सी को चाइना का नाम दिया हुआ है, है ना, आपकी ही थोड़े ना सी है वो। अगर आप ऊपर की तरफ यहाँ पर थोड़ा देखोगे चाइना में, तो यहाँ पर एक जगह है, थोड़ा ऊपर जाके देखोगे तो साउथ चाइना सी है, उसमें कैसे आपने चाइना लगाया हुआ है, ठीक है। एनीवे, सो हम एक सिक्योरिटी पर्पस के लिए इसको इन कंट्रीज के साथ मिलकर यहाँ पर काम करते हैं। नेक्स्ट है पीएम कुसुम। पीएम कुसुम काफ़ी पुरानी न्यूज़ है, इसमें बहुत सारे अपडेट्स होते रहते हैं, बहुत सारे एग्जाम्स में भी ये ऑलरेडी पूछी गई है, तो ध्यान से सुनिएगा, आपके पेपर में भी आ सकती है। रिसेंटली हमारे जो न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी के मिनिस्टर हैं उन्होंने यहाँ पर बोला है कि पीएम कुसुम में हम यहाँ पर has informed that main objective जो पीएम कुसुम का है वो है यहाँ पर de dieselisation of the farm sector, यानी वही डीजल आप यूज मत करो फार्म सेक्टर में, जो भी आप बिजली का यूज कर रहे हो या जिन भी चीज़ों के लिए यूज कर रहे हो, आप जो है फॉसिल फ्यूल्स, डीजल वगैरह ये सब चीज़ें मत यूज करो, ठीक है। And providing water and energy security to the farmers. तो पीएम कुसुम का एक और टारगेट रहा है कि पानी और एनर्जी सिक्योरिटी फार्मर्स को, किसानों को वो प्रोवाइड करे, जिससे फार्मर्स की इनकम बढ़े, डेफिनेटली बढ़ जाएगी, और एट द सेम टाइम हम अपने पर्यावरण का भी ध्यान रख सकते हैं, एनवायरमेंट का भी हम ध्यान रख सकते हैं। फटाफट देख लेते हैं, प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान इस स्कीम का नाम है। इसको लॉन्च किया गया था इस मिनिस्ट्री द्वारा, हम ऑलरेडी देख चुके हैं। Ministry of new and renewable energy, ताकि सोलर एनर्जी को हम प्रमोट कर सके। ये जो स्कीम है ये प्रोवाइड करती है क्लीन एनर्जी ओवर 3.5 मिलियन किसानों को by solarising their agriculture pump. Agriculture जब खेतों में आप जाते हो तो वहां पर मोटर चलती है, पानी आता है, वहां पर जो बिजली यूज हो रही है तो हम वहां पर खेतों में सोलर लगाना चाहते हैं ताकि हम सोलर से बिजली यूज करें, सोलर से हम अपना पानी का पंप चलाएं या जो भी वहां पर बिजली के काम हो रहे हैं वो हम सोलर से करें। ये इसका एक मेजर मकसद था। आप यहाँ पर ऐसे देख भी सकते हैं। इसके अलग अलग कंपोनेंट्स भी हैं, कंपोनेंट्स में मैं बाद में आऊंगी, पहले हम ऑब्जेक्टिव समझ लेते हैं। ऑब्जेक्टिव सबसे पहले यही है कि मुझे आ, अपने देश के जितने भी फार्मर्स हैं उनको क्लीन एनर्जी प्रोवाइड करनी है और पानी की सुविधा सबके पास होनी चाहिए, जिससे ऑटोमेटिकली फार्मर की इनकम बढ़ेगी ही। बढ़ने का मतलब है कि जहां पर बिजली का बिल देना पड़ रहा था शायद कहीं ना कहीं वो अब फार्मर्स का बचेगा, तो अगर बचेगा तो ऑटोमेटिकली हमारी इनकम जो है वो बढ़ जाएगी। डी डीजलाइजेशन होगा जिससे हम एनवायरमेंट को भी फायदा और किसानों को भी फायदा, ठीक है। और इंस्टॉल्ड कैपेसिटी इलेक्ट्रिक पावर की from non fossil fuel sources भी हमें इंक्रीज करना है टू 40%, यानी अगर 100% हमें जो है जो है सोलर से बिजली प्रोवाइड करनी है उसका 40% हम जो है 2030 तक अचीव करना चाहते हैं। यानी मान लो 100 खेत हैं तो उसमें से 40 खेतों के पास कम से कम सोलर से आपका बिजली आनी चाहिए या सोलर की जो कैपेसिटी है वो उनके खेतों में इंस्टॉल होनी चाहिए। 2030 तक ये हम टारगेट कर रहे हैं। फॉसिल फ्यूल से बेसिकली हमें हटना है, ठीक है। स्कीम की डिटेल्स में आपको अगेन वही है जो हम ऑलरेडी बता चुके हैं। तो यहाँ पर इससे क्या होगा कि एग्रीकल्चर सेक्टर जब पानी होगा, बिजली होगा, तो हो सकता है कि जो कोई खराब लैंड हो उसको भी फायदा हो जाए, हो सकता है प्रोडक्शन भी हमारे देश का इंक्रीज हो जाए, जो उपज है हमारे देश की वो भी इंक्रीज हो जाए। कंपोनेंट समझ लेते हैं, कंपोनेंट से सवाल आते हैं। इस स्कीम के तीन कंपोनेंट है। पहला कंपोनेंट है जिसका गोल है कि हमें सेटअप करना है 10,000 मेगावाट का डिसेंट्रलाइज्ड ग्राउंड या फिर stilt mounted solar plants, power plants, ठीक है, अंडर यूटिलाइज्ड लैंड पे, ठीक है, अंडर यूटिलाइज्ड लैंड की बात हो रही है। यहाँ पर कोई जो जो जगह है जो जहां पर बहुत ज्यादा उपज हो रही है, जो फर्टाइल लैंड है उसकी बात नहीं हो रही है, जिस लैंड को हमने अंडर यूटिलाइज किया हुआ है वहां पर बात हो रही है, ठीक है। इसको कौन कौन इंप्लीमेंट कर सकता है? कोई अगर अकेला किसान है, अकेला किसान यानी मेरे पास एक खेत है, मैं अपने खेत में इसको इंप्लीमेंट कर सकती हूँ। सोलर पावर डेवलपर्स भी कर सकते हैं, कोई कोऑपरेटिव, कोई कोऑपरेटिव यानी ग्रुप ऑफ पीपल हो गया कोई, वो भी कर सकते हैं, पंचायत भी कर सकते हैं, एफपीओ जो होते हैं फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस, वो भी कर सकते हैं। कंपोनेंट टू में हमने सोचा है कि हम इंस्टॉल करेंगे 14 लाख का stand alone solar pumps off grid areas में, ठीक है। इसके कौन कौन बेनिफिशरीज हैं? तो अगर आपका कोई खेत है, आप इंडिविजुअल फार्मर्स हो तो भी आपको इसका लाभ मिलेगा। वाटर यूजर एसोसिएशन हो, आप पीएसीज हो, प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज जो लोन वगैरह देती हैं, उनको भी इसका फायदा हो सकता है, या फिर यहां पर अलग अलग कम्युनिटीज और क्लस्टर बेस्ड इरिगेशन सिस्टम को भी। कंपोनेंट नंबर थ्री में सोलराइजेशन की बात की हुई है, जहां पर 35 lakh grid connected agriculture pump जो है वो हम देने की बात करी है थ्रू इंडिविजुअल पंप सोलराइजेशन और फीडर लेवल सोलराइजेशन से। इसमें भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है, सब लोग जो है जो यहां पर कंपोनेंट बी में था वही कंपोनेंट सी का भी लाभ उठा सकते हैं। तो अगर मैं बात करूं तो इन सारी ही चीजों में एक कॉमन इंसान है जो तीनों ही कंपोनेंट्स के फायदे उठा सकता है, वो है इंडिविजुअल फार्मर, जो कि मुझे लगता है कि मैक्सिमम हमारे देश में है, ठीक है। प्राइमरी एग्रीकल्चर सोसाइटी, कोई कम्युनिटी, ये सब तो बाद में आते हैं, बट इंडिविजुअल फार्मर ही तो सबसे ज्यादा है ना, तो इंडिविजुअल फार्मर को तीनों के ही यहां पर लाभ मिलेंगे, ठीक है। चलिए मूविंग अहेड, फाइनेंशियल सपोर्ट देख लेते हैं, कितना क्या पैसा दे रही है सरकार और क्या सपोर्ट है यहाँ पर। टारगेटेड सोलर पावर आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमने 2026 तक का एक टारगेट किया हुआ है, चौंतीस, आप ऐसे याद रखो 35 गीगावाट के आसपास जो है हमें वो जनरेट करना है। 34.8 याद ना हो तो 35 याद कर लेना, ठीक है, 35 के आसपास एटलीस्ट आप जब पेपर में देखोगे तो एलिमिनेट कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद टोटल सेंट्रल फाइनेंशियल सपोर्ट भी आप यहाँ पर चौंतीस हजार चार सौ बाईस या फिर thirty four thousand four twenty two crore, right. Overall impact हम ऑलरेडी वैसे तो कर चुके हैं, एनवायरमेंट को फायदा, फार्मर्स को फायदा, डबल द फार्मर्स इनकम, है ना, यही सारे ओवरऑल इंपैक्ट्स हैं। आई थिंक ये तो आप खुद भी लिख सकते हो, ठीक है। चलिए moving ahead, telecommunication act gets presidential assent. तो रिसेंटली टेलीकॉम एक्ट पास हुआ है, हम सबको पता है। ये थोड़ा सा डिटेल टॉपिक है, तो मैंने क्या सोचा है कि मैं इस पे एक अलग से सेशन लूंगी, प्रॉब्ली टुमारो, कल एक सेशन लूंगी जहां पर मैं आपको टेलीकॉम एक्ट बिगर पिक्चर से अलग, ठीक है, बिगर पिक्चर में नहीं शामिल होगा वो, या मे बी हम इसी में शामिल कर लेंगे, वो मैं कल डिसाइड करके आपको बता दूंगी। बट हम इसको ना डिटेल में पढ़ने वाले हैं। टेलीकॉम एक्ट बहुत ही पुराना हमारा एक्ट था, कॉलोनियल एरा का था, 1885 का था, उसमें हमने चेंजेस किए हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम के लिए पूछा जा सकता है, तो मैं चाहती हूँ एक एक चीज मैं आपको इस एक्ट की डिफाइन करूं, है ना। तो इसको हम डिटेल में I am going to take it up tomorrow, कल हम इसको लेते हैं। चलिए ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे, और आगे सम इशू विद दी, हाँ जी, आगे है हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल। ओके, आगे हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो कि है हमारा एग्रीकल्चर से रिलेटेड, ठीक है। सो एग्रीकल्चर का बजट जो है वो काफी ज्यादा बढ़ाया जा सकता है इस साल के, इस इस जो अभी बजट आएगा दो तीन महीने बाद, उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, स्पेशली अगर आप कोई agri, even if you are not writing agriculture का कोई भी एग्जाम तो भी ये इंपॉर्टेंट है। एग्री बजट में hit rupees two trillion in financial year 2025। अच्छा, ये रुपी है, यहाँ पर डॉलर नहीं है, तो चौक मत जाना, ठीक है, <laughs> क्योंकि तीन ट्रिलियन की तो मतलब तीन साढ़े तीन ट्रिलियन की तो हमारी इकोनॉमी है, उसमें से दो ट्रिलियन हम एग्रीकल्चर को थोड़े ना दे सकते हैं। So this is rupee two trillion. So financially अब 39% हम जो है बजट बढ़ाने वाले हैं। बहुत बड़ी न्यूज़ होगी अपने आप में, बहुत बड़ी। जब एक बार बजट आ जाएगा तो इसकी डिटेलिंग I am sure पूरी आने वाली है, बट आज के मिंट के पेपर में ये आर्टिकल दिया हुआ है। मैं चाहती हूँ आप अपने आप को इस न्यूज़ के लिए ना बजट आने से पहले ही रेडी कर लो, यानी आपको बहुत सारी चीज़ें जो हैं पता चल जाएंगी ऑलरेडी, और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपके अपकमिंग आरबीआई, नाबार्ड या जितने भी आपके अगले साल पेपर होंगे ना उसमें ये सवाल ज़रूर आएगा, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ठीक है। अगर मैं बात करती हूँ तो यहाँ पर जो है अगेन ये वही है कि क्या क्या हमने यहाँ पर, या फिर हाँ, तो यूनियन बजट 2024-25 का जो आने वाला है उसमें हम इसको एक्सपैंड करने का सोच रहे हैं। यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर जो है यहाँ पर बहुत सारी स्कीम्स में भी पैसा लगाने वाले हैं इसके तहत, जैसे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, पीएम किसान जिसको हम बोलते हैं, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, है ना। आप आई I know अगर आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है तो it is given in today's newspaper. मैं बस यहाँ पर बताना ये चाहती थी कि ये अमाउंट हमारा इंक्रीज होने वाला है। क्वेश्चन आएगा तो यहीं से आएगा, ठीक है। बाकी इसके इम्पैक्ट क्या होंगे, है ना, क्या ये हेल्प कैसे एग्जैक्टली कर सकता है, ये जब एक बार बजट में आएगा ना और डिटेल के साथ आएगा तब हम ज़रूर कवर करेंगे। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, जो हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है वो भी इंपॉर्टेंट है, basmati export price rise due to Red Sea unrest. Red Sea, अच्छा रेड सी नहीं पता तो पहले तो रेड सी देखना पड़ेगा कहाँ पर है, है ना। लोकेशन हमेशा ज़रूर देखा करो, एक मैप चिपका लो अपने रूम में और किसी की मत सुनना। अगर आपको कोई ये कह रहा है अरे आप तो बैंक का पेपर दे रहे हो, मैप तो यूपीएससी वाले चिपकाते हैं, उनको बोल देना कि देखो ऐसा है कोई भी चिपकाता हूँ, मुझे क्यूरोसिटी है जानने की तो मैंने चिपका लिया, और कुछ हार्म तो है नहीं इसमें, है ना। नई चीज़ें पढ़ने में सीखने में कोई ऐसा हार्म तो है नहीं, राइट। सो जब आप यहाँ पर खोलेंगे, आ, हाँ जी, ये <coughs> सऊदी अरेबिया वाला रीजन है, ये मिडल ईस्ट है जहाँ से ओपेक कंट्रीज भी आती हैं। इसके इस साइड में हमारा इंडिया पड़ता है, ठीक है। इंडिया से हम थोड़ा सा लेफ्ट साइड या फिर आप बोल सकते हो वेस्टर्न साइड जब हम चलते हैं, वेस्टर्न साइड जब आप चलेंगे यमन, ओमान, सऊदी अरेबिया ये सारे मिलेंगे आपको। यहाँ पर आपको दुबई भी मिलेगा जहाँ पर अभी अभी ये सी ओ पी ट्वेंटी एट हुआ है। इसी को जब आप और वेस्टर्न साइड चलोगे तो अफ्रीका और यूरोप जाने से पहले, ठीक है, आपको एक छोटी सी यहाँ पर नदी दिखाई देगी, ये एरिया दिखाई देगा रेड सी। बड़ा ही you know बड़ी ही लड़ाइयाँ होती रहती हैं इसमें। एक तो छोटा सा ये एरिया है, पिछले कुछ टाइम पहले तो एक शिप भी इसमें ऐसे हॉरिजॉन्टली फंस गई थी, उसकी वजह से ट्रेड भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ था। इसमें बहुत ज़्यादा अनरेस्ट चलता रहता है, कुछ लड़ाइयाँ चलती रहती है, हाईजैकिंग चलती रहती है वगैरह वगैरह। यहाँ से सामान भी जाता है, ठीक है, इंडिया को भी कुछ भेजना है तो यहाँ से जाता है, मान लो अफ्रीका भेजना हो, मान लो यहाँ पर यूरोप भेजना हो तो यहाँ से सामान भी जाता है। तो जो ये ट्रेड रूट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना। सो ये ट्रेड रूट में ही अगर मान लो जिस रोड से आपका सामान जा, जा रहा है वो रोड ही ब्लॉक हो जाए। सुबह एक इंसान जो है वो सब्जी मंडी जा रहा था सब्जी लेने के लिए और रोड ही ब्लॉक हो गया, वो बिना सब्जी लिए वापस आ जाएगा, ठीक है, तो आपके घर तक वैसे ही सब्जियां नहीं पहुंचेगी। ऐसा ही कुछ हो रहा है रेड सी में अनरेस्ट की वजह से कुछ बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही हैं। क्या दिक्कतें हैं वो? Basmati export price rise. Again जो हमारा <clears throat> सिंपल सा इकोनॉमी का रूल है कि अगर अगर आप यहाँ पर भी लगाओगे, मैंने अभी अभी बोला कि एक सब्जी वाला है जो मंडी जा रहा है सब्जी लेने के लिए, सुबह सुबह जो उठ के जाते हैं वो नहीं लेके आया क्योंकि रोड ही ब्लॉक थे, तो आपके घर तक सब्जी नहीं पहुंचेगी। या फिर हो सकता है उसकी एक दिन पुरानी जो सब्जी थी, जो लिमिटेड सब्जी थी, वही वो आपके घर लेकर आएगा। तो अगर लिमिटेड लेकर आएगा तो उसके प्राइस भी बढ़ जाएंगे, क्योंकि जब सप्लाई में कटौती होती है, सप्लाई में कटौती होती है तो इन्फ्लेशन ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। ये रूल हमें इकोनॉमी का बहुत अच्छे से पता है। तो सप्लाई में हुई कटौती, क्योंकि एक रास्ते में प्रॉब्लम हो गई जिसकी, जिस चीज़ की वजह से प्राइस राइज हो गया। सिंपल है, ठीक है, यही यहाँ पर इस आर्टिकल में बताया गया है। तो एक्सपोर्ट हमने शुरू कर दिया है, इतना आपको पता होना चाहिए। That's all you have to remember. Red Sea का लोकेशन मैंने आपको थोड़ा सा दिखा दिया है जो कि हमें पता होना चाहिए कि क्या है उसका। चलिए अब हम पढ़ते हैं आज का सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल। तो अब तक अगर आपने नहीं ज्वाइन किया है तो शायद बहुत लेट हो गए हो आप, ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। उसके लिए मैं मेरे को अखबार खोलना पड़ेगा। हाँ जी, सो मिंट खोल लेते हैं। और ये आज का मिंट नहीं है, दो तीन दिन पहले का मिंट है, पर आर्टिकल इंपॉर्टेंट था। मैं हमेशा कहती हूँ आर्टिकल पढ़ना ज़रूरी है, चाहे दो दिन पुराना आर्टिकल पढ़ लो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। कॉन्सेप्ट समझना ज़रूरी है, नया पुराना चाहे कुछ भी हो। सो लॉजिस्टिक पे एक आर्टिकल आया हुआ था, इसको खुल जाने दीजिए आराम से, लोड हो रहा है ये। हाँ जी, so this is the article, ये है आपका article, the fall and fall, the fall and fall of countries logistic cost. चलिए, लॉजिस्टिक कॉस्ट कॉस्ट जो है वो हमारी काफी कम हो गई। अच्छा, आप पहले तो मुझे एक ये बात बताइए कि अगर मेरे देश की लॉजिस्टिक कॉस्ट कम हो गई है तो क्या ये अच्छी बात है, बुरी बात है? Is it a good thing और a bad thing for the economy, for the country? Is it a good thing और अ बैड थिंग? अच्छी बात है क्या ये, या फिर नहीं, कुछ नेगेटिव है इसका मतलब? इतना पहले मुझे बताइए, उसके बाद मैं आपको डिटेल में समझाती हूँ। स्नेहा, करण, हाँ जी, वेरी गुड, वेरी गुड, अच्छी बात है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छी बात है अगर हमारा लॉजिस्टिक कॉस्ट कम हुआ है तो, यानी जो भी हमारा ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट है, कोई भी सामान इधर से उधर ले जाने का कॉस्ट है, वो कम हुआ है, अच्छी बात है ना, है ना। तो कम हुआ है यानी सरकार की तिजोरी में अब ज्यादा पैसे बचेंगे जो सरकार कहीं और लगा सकता है, तो अच्छी बात है ये तो, राइट। अब समझ लेते हैं क्या है। यहाँ पर बोला हुआ है, मिंट ने ये बोला हुआ है कि हम जो है, मिंट ये बोल रहा है कि ये जो फॉल हुआ है इट्स अ गुड थिंग. तो चलो समझ लेते हैं। और बहुत अच्छा, एक बहुत अमेजिंग यहाँ पर जो है ये बाकी और कंट्रीज के साथ कंपेयर करके इंडिया का प्राइस भी दिया हुआ है कि देखो जी इंडिया कहाँ स्टैंड करता है। तो हमने स्टैंड किया है, हमारी रैंक आई है 38, अड़तीसवीं हमारी रैंक आई है आउट ऑफ 139 कंट्रीज, जो कि काफी इंप्रूवमेंट है हमने, अगर मैं लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स की बात करती हूँ तो, ठीक है, 2023 का ये रैंक है। यहाँ पर ये और सारी कंट्रीज हैं जहां पर आपको दिखाया हुआ है कि बाकी कंट्रीज का रैंक देखो जी। फर्स्ट है सिंगापुर, यानी सिंगापुर जी सबसे बढ़िया कर रहा है, लॉजिस्टिक का कॉस्ट वहां पर सबसे कम है। उनको एक सामान अपना एक से जगह दूसरी जगह पहुंचाना होता है तो बढ़िया पॉलिसीज हैं उनके यहाँ पर, बढ़िया ट्रांसपोर्टेशन है, बढ़िया रोड है उनके यहाँ पर, बढ़िया रेलवे का सिस्टम है, नेविगेशन का सिस्टम है, सब कुछ उनका परफेक्ट है, रैंक वन आई है, ठीक है। उसके बाद अपने अड़ोसी पड़ोसी भी देख लेते हैं जी, थाईलैंड 34, वियतनाम 43 और चाइना, चाइना की भी अच्छी रैंक है, 19 रैंक है, हमसे तो काफी आगे हैं, ठीक है। साउथ अफ्रीका 19, साउथ, मैं कहती हूँ ना अफ्रीका में साउथ अफ्रीका एक ऐसा जगह है जो काफी डेवलप्ड है, तो इसका भी अच्छा है। फिनलैंड की सेकंड पोजीशन आई है, अगेन नॉर्डिक कंट्री है, यहाँ पर सब अच्छा है। और सत्रहवीं रैंक आई है यूएस की, ठीक है, तो ये भी आप देख सकते हैं। हमारी थर्टी एट, एट है ना, बहुत ज्यादा अच्छी है ना बुरी तो नहीं है, डेफिनेटली हम इंप्रूव कर रहे हैं, तो ये आपको समझ आ जाना चाहिए, ठीक है। अब क्वेश्चन देख लेते हैं क्या क्या मिंट डिस्कस कर रहा है। What is the what is India का लॉजिस्टिक कॉस्ट टुडे, आज क्या कॉस्ट है? तो रिसेंटली एक सर्वे हुआ है या एक स्टडी हुई है, National Council for Applied Economic Research ने ये स्टडी करी है, जो कि Ministry of Commerce and Industry के अंडर आता है। उसने बोला है कि इंडिया की जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है is around 7.8 to 8.9 of GDP. यानी जीडीपी मतलब आप ऐसा लगा लो कि <clears throat> आप ऐसा लगा लो कि अगर जीडीपी हमारी सौ रुपए है तो हम सात आठ रुपए ही सिर्फ अपने लॉजिस्टिक में लगा रहे हैं। ये अच्छी बात है, जितने कम हम रुपए लगाएँगे, मतलब लॉजिस्टिक में जो हमारा खर्चा है ना वो सात आठ रुपए हो रहा है और उतने में ही हम अपना बहुत अच्छा लॉजिस्टिक कर पा रहे हैं, ठीक है। It is a very good thing, ठीक है। सो ये आपको नंबर याद रखना है, 7.8 टू 8.9 हम खर्चा कर रहे हैं, ठीक है। सो ये आप हम जो है याद रखेंगे। पहले जो था वो तेरह चौदह रुपए था, है ना। यही मैंने बोला कि ये जो सात आठ रुपए आज लग रहे हैं ये इसी सौ रुपए में से, सपोज सौ रुपए हमारी जीडीपी है, इसमें से पहले मुझे डबल, ऑलमोस्ट डबल रुपए देने पड़ रहे थे, तब मुझे अपना लॉजिस्टिक करना पड़ रहा था। अभी मेरा हाफ हो गया है, बड़ी अच्छी बात है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर मिंट उठाता है, दूसरा क्वेश्चन जो मिंट बोल रहा है वो ये है, has there really been reduction in the cost? मतलब वो बोल रहा है कि क्या सच में कॉस्ट में रिडक्शन हुआ है या कुछ कैलकुलेशन में ही तुमने ऐसा कर दिया है कि ये कम नंबर दिखा रहे हो बस, वरना कॉस्ट तो वही है, ठीक है। सो मिंट ने बोला है यस बिल्कुल रिडक्शन ही हुआ है कॉस्ट में और ये uh, जो है रिडक्शन हुआ है। चलो जी ठीक है, राइट, ठीक है, ओके। हाँ, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is national logistic policy 2022? National logistic policy 2022 आई थी। अगेन पॉलिसी के नाम से ही पता चल रहा है कि इसका ऑब्जेक्टिव होगा कि अपने लॉजिस्टिक को हमें और आसान और स्मूथ कैसे बनाना है और सस्ता कैसे बनाना है, ठीक है। So with the launching of this, the objective is to reduce the logistic cost from 14 to a single digit. 22 में हमारी जो कॉस्ट थी वो तेरह चौदह परसेंट थी और इस इस पॉलिसी का प्लान ही यही था कि ये 14 से हमें सिंगल डिजिट पे आना है और हम आ गए सिंगल डिजिट पे ही तो है ना, अभी सात आठ परसेंट सिंगल डिजिट है, हम आ चुके हैं, ठीक है। Lowering the cost of critical for making India manufacturing hub of the world, मतलब यहाँ पर जो है आ, आ, कम कॉस्ट से हम अपनी मैन्युफैक्चरिंग को भी और ज्यादा बढ़ावा दे सकते हैं। The policy also seeks to improve India का रैंकिंग टू टॉप 25 कंट्रीज। हम चाहते हैं कि हमारी 25वीं रैंक तक पहुँच जाए। अगेन ये वाला अभी हमने कंप्लीट नहीं किया है, बट हम ये 2030 तक अचीव करने का प्लान कर रहे हैं एंड आई गेस पहुँच जाएँगे, 38 पहुँच गए, 25 भी पहुँच जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट है where does India stands globally. हमने देख लिया थर्टी एट्थ पोजीशन पर होती है, फर्स्ट नंबर पर सिंगापुर है, सेकंड पर फिनलैंड है।
और हमारा थर्टी पोजीशन पर इंडिया है। यूएस का भी ध्यान रखो, सत्रहवीं पोजीशन है, चाइना नाइनटीन पोजीशन है, ठीक है, ये हमने देख लिया है। Next question, what more can India do to cut the cost. अब यहाँ पर this is a very good question, ये आपके इंटरव्यू में ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं कि अच्छा लॉजिस्टिक कॉस्ट क्या होती है बताइए। रिसेंटली हमने बहुत कट डाउन किया है। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अब आपको क्या लगता है कि फ्यूचर में हम क्या कर सकते हैं जिससे हमारा ये रैंक और बेटर हो जाए, है ना। आप, आप भी मुझे थोड़ा सा चलो चैट में थोड़ा पार्टिसिपेट करते हैं आज, है ना। चैट में मुझे आप सभी लोग सोल्यूशन बताओ इसके। Suppose I am the interviewer, मैं आपका इंटरव्यू ले रही हूँ और मैं आपसे पूछ रही हूँ कि लॉजिस्टिक कॉस्ट हमें 2030 तक जो हमने टारगेट किया हुआ है कि 25वीं रैंक पहुंचनी है और बेहतर करना है, कैसे पहुंच सकते हैं? What do you think कि क्या इसके सोल्यूशंस हो सकते हैं? या आप अपने मेंस में भी सोल्यूशन लिख सकते हो, इंटरव्यू में भी। एक एक सोल्यूशन बता दो सब लोग जल्दी से। वैसे तो सोल्यूशन मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जब मैंने शुरू करा था ना तब मैंने सोल्यूशन बता दिए थे इसके। Rishita very by reducing import, sorry sorry sorry, import का क्या कनेक्शन है रिशिता? यहाँ पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट की तो बात ही नहीं हो रही है। उषा बहुत अच्छा जवाब दिया है आपने, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, वेरी गुड। देखिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट की यहाँ बात नहीं हो रही है, यहाँ पर सिर्फ ये बात हो रही है कि मेरे को मैं, मैं मतलब ये लैपटॉप है, ठीक है, ये मैंने कंपनी यहाँ पर बनाई, केरला की कंपनी में ये बना, अब ये केरला से मुझे कश्मीर में पहुंचाना है, बात ये हो रही है, ठीक है। तो मैं कितना आसानी से पहुंचा रही हूँ, कितना सस्ते तरीके से पहुंचा रही हूँ, बात तो ये हो रही है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की तो बात ही नहीं है। सबसे इजी और सबसे बढ़िया सोल्यूशन है इसका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कि जी इंफ्रास्ट्रक्चर करना पड़ेगा, है ना। प्रॉब्लम कब आती है? मैंने बोला रोड ब्लॉक हो गया, रोड टूट गया, रेलवे की कनेक्टिविटी नहीं है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो डेवलप करना पड़ेगा ना हमने। पीएम गति शक्ति हम लेकर आए हैं ना, पीएम गति शक्ति किस चीज को इंप्रूव करेगा? हमारे लॉजिस्टिक इंडेक्स को डेवलप करेगा, राइट। सो इसके यहां पर भी यही जवाब दिया हुआ है कि PM Gati Shakti national master plan rightly seeks to integrate the existing and proposed infrastructure initiatives to leverage technology to ensure seamless movement of people and goods. तो अगर अच्छे रोड्स होंगे, अच्छा अच्छा रेलवे होंगे, कनेक्टिविटी होगी, केरला टू जम्मू कश्मीर कनेक्टिविटी होगी, बढ़िया कनेक्टिविटी होगी, स्मूथ सीमलेस कनेक्टिविटी होगी, तभी ये कॉस्ट जो है वो हो सकती है। वरना ये सोचो, आप खुद सोच के देखो, आपको अगर कहीं जाना है, आपको घूमने जाना है, ठीक है, आप हैं कश्मीर के और आपको केरला देखना है, ठीक है, मान लो आपके पास डायरेक्ट कनेक्टिविटी नहीं है, ठीक है, कश्मीर से मान लो आप आते हैं पंजाब तक, पंजाब से आप आते हैं गोवा तक, गोवा से आप लेते हैं कोई और रूट जो आपको कर्नाटका तक भेजता है, और फिर कर्नाटका से फाइनली आप केरला जाते हो। समझ रहे हो कितने आपको बीच बीच में रुकना पड़ेगा, कॉस्ट ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। और इमेजिन करो एक डायरेक्ट ट्रेन होती या कोई भी एक डायरेक्ट कनेक्टिविटी होती जो आपको डायरेक्ट पहुंचा देती, आसान है, टाइम का टाइम भी सेव होगा और पैसा भी कम लगेगा, राइट। सो इसी तरीके से सामान का भी हम ले सकते हैं, ठीक है। सो ये एक वो है। तो यहाँ पर हम क्या क्या इंप्रूव कर सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में? आपका पोर्ट्स आते हैं, एयरपोर्ट्स आते हैं, रेलवेज आते हैं, ये सारी चीजें आती हैं, दैट्स ऑल, ठीक है। और हम आउटसोर्स भी कर सकते हैं अपना, है ना। आ, सरकार जो है प्राइवेट प्लेयर्स को भी बोल सकते हैं कि जी आप आओ हमारे साथ शामिल हो और पीपीपी मॉडल पे चलो रोड्स बनाते हैं, चलो लॉजिस्टिक इंडेक्स इंप्रूव करते हैं, रेलवेज बनाते हैं, ठीक है, कार्गो शिप्स बनाते हैं, है ना, ताकि सामान इधर से उधर ले जाया जा सके, ठीक है। हाँ जी, गुड। चलिए अब सवाल प्रैक्टिस कर ले, कुछ क्वेश्चन आंसर्स देख लें फटाफट। All right, so let's start with our rapid fire round. शुरू करते हैं। आज तो कुछ तो इशू है इस बोर्ड में, but anyways let's start with our rapid fire round. कुछ क्वेश्चंस हैं, 20 सेकंड आपको मिलेंगे and here is the first question and your time starts now. Day NRLM primary goal बता दीजिए जल्दी से। Urban development, infrastructure growth, poverty reduction, education enhancement, health sector improvement. Correct, आप सभी ने सही जवाब दिया है, सी इसका सही जवाब है। Next question and time starts now. When was IONS conceived by Indian Navy? 1995, 1995, 2000, 2008, 2012 या फिर 2015? रिशिता, कम मेमोरी है बेटा आपकी, थोड़ा सा याददाश्त को बढ़ाइए। अभी अभी पढ़ा है ये तो, अभी अभी पढ़ा है, 10 मिनट पहले पढ़ा है, 10 मिनट पहले का कैसे भूल सकते हो आप? अभी अभी पढ़ा है ना, अभी अभी तो बताया ना कि 2008 में ये आया था, <clears throat> ठीक है, 2008 इसका सही जवाब है। Next question, time starts. Okay, there is some issue with the time, आप बिना टाइमर के इसको पढ़ लीजिए। Which of the following statement is the objective of PM Kusum scheme? To set up offshore wind energy farm, और बाकी के चार आप पढ़ेंगे, बताइए ऑब्जेक्टिव।
Prashik and Sneha gave the first answer, very good. चलिए समय खत्म होता है और इसका सही जवाब है सी। आप सभी ने सी ही दिया है। Brilliant. Next question, time starts now. I am so sorry. What consider the following statement about green hydrogen. थोड़ा अलग सवाल है बट अटेम्प्ट कीजिए। Green hydrogen हमने आज नहीं पढ़ा बट पहले कई दफा पढ़ा हुआ है। हम्म जी, B is the right answer. इस स्टेटमेंट में फर्स्ट इज इनकरेक्ट क्योंकि green hydrogen is defined as the hydrogen produced by splitting water, मतलब पानी को तोड़ के बनाया जाता है into hydrogen and oxygen using renewable electricity. Next question and okay, अगला सवाल बताइए, what is AstroSat primarily designed for? AstroSat किस चीज के लिए बनाया गया है? Studying cosmic microwave background radiation, observing exoplanet, invisible light, multi-wavelength space, and fifth, Prashik ने पहला जवाब दिया है। गुड गुड, गेस कीजिए ऋषिता एंड प्रशिक। चलो वेरी गुड, इसका सही जवाब है सी, यानी AstroSat जो है multi wavelength space based observations के लिए बनाया गया है। Next question, time starts. Okay, timing timer यहाँ पर नहीं है, कोई बात नहीं। What is the primary aim of PM Janman scheme? Guess करने की कोशिश कीजिए, आ जाएगा आपको। क्वेश्चंस नहीं प्रैक्टिस करने हैं क्या? A lot of people are leaving the class. Question practice तो करो जी। <clears throat> चलो मुझे यहाँ पर बी जवाब मिल रहा है, बी ही इसका सही जवाब है। अगला सवाल, समय करते हैं शुरू। What is, what does PM Janman stands for? ये क्या है? प्रधानमंत्री जन निधि आवास योजना, जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान या फिर जनधन योजना, जन औषधि अभियान, none of the above.
A S R and Rishita gave the first answer. इसका वैसे बी जवाब है, ठीक है। हाँ जी, नहीं नहीं पांच नहीं है भाई, आज तो मैंने टेलीग्राम पे भी डाला, आज ज्यादा क्वेश्चन है। Next question, what does Telecommunication Act 2023 succeeded in India? मैंने टेलीकॉम एक्ट आपको नहीं पढ़ाया, बट इस क्वेश्चन का जवाब मैंने आपको दिया था, तो ये तो आपको आना चाहिए। पहली लाइन में ही लिखा था ये, जब मैंने आपको वो पीपीटी दिखाई, स्लाइड दिखाई थी। 1995, 1885, 2010, 2002, ये तो मैंने बोला था कॉलोनियल एरा का है, कॉलोनियल एरा का है। इतना भी अगर आपको याद रह गया, यानी अंग्रेज जब हम पे राज कर रहे थे ना, तब का एक्ट बना हुआ है ये। तो अंग्रेज कब थे? 2010 में थे, दो में भी नहीं थे, 1995 तक तो चले ही गए थे, राइट। सो इसका जवाब हो जाता है 1885। Next question, time starts now. Bab el Mandeb is a strategic choke point in recently जो न्यूज में था। Bab el Mandeb conduct connects which two water bodies? दो वाटर बॉडीज को एक पॉइंट कनेक्ट करता है जिसका नाम है बबल मंदाब, ठीक है। अब यहां पर आपको उन वाटर बॉडीज का नाम बताना है। अगर ये क्वेश्चन नहीं भी आता तो टेंशन मत लीजिएगा, ऐसे क्वेश्चन आना बहुत मुश्किल है, बस रैंडमली अगर पूछ लिया तो पूछ लिया, वरना मुश्किल है बैंकिंग एग्जाम में। बट फिर भी एक बार थोड़ा सा देखिए, इसका सही जवाब है आपका सी, यानी गल्फ ऑफ एडन और इंडियन ओशन को ये कनेक्ट कर, यहाँ पर जो है connect the Red Sea with Gulf of Aden and Indian Ocean, ठीक है। चलिए next question, which two countries are separated by Red Sea? Red Sea का तो मैंने मैप दिखाया था, ये तो आपको आना चाहिए। रेड सी जो बीच में है, कौन सी दो कंट्रीज को अलग अलग करती है Red Sea? Egypt Oman, Kuwait Egypt, Egypt Saudi, Egypt Yemen, none of the above. चलो आपका थोड़ा टेस्ट भी हो जाएगा कि कितना आपको याद रहता है। आपको पता है कॉलेज में ना मेरे एक प्रोफेसर थे, वो ना क्लास में आते थे, हमें ना एक इमेज दिखाते थे और इमेज दिखा के थोड़ी देर बोलते थे इस इमेज को देखो एक मिनट, और उसके बाद उस इमेज को बंद कर लेते थे और उस इमेज के बेस, इमेज के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस पूछते थे, टेस्ट करते थे कि हमें हमारी याददाश्त कितनी है, हमें याद कितना रहता है, ठीक है। और बहुत बहुत डिफिकल्ट इमेज होती थी, बहुत सारे पॉइंट्स होते थे उसमें, ऐसा नहीं है कि कोई दो चार पॉइंट, एक मिनट खोलते थे उसको, टाइमर लगाते थे, बंद कर देते थे, फिर क्वेश्चन पूछते थे। <laughs> चलिए बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है इसका सी। ऑल राइट, तो आज के इतने ही क्वेश्चंस और इतने ही टॉपिक थे, ये पीडीएफ मैं आपको दे दूंगी, बट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहती हूं कि हमारा एसबीआई सीबीओ का क्रैश कोर्स भी शुरू हो गया है, नॉर्मल बैच भी यहाँ पर है, और हमारा सीएसआईआर ये तो सबको भरना चाहिए, मैं हंड्रेड परसेंट रेकमेंड करती हूँ। सिर्फ ग्रेजुएशन इसमें मांगी हुई है, कोई और हेल्प चाहिए आप मेरे टेलीग्राम पर मुझसे पूछ सकते हैं। आरबीआई ग्रेड बी का हमारा 5.0 बैच भी है, किसी भी चीज़ में आपको एनरोल करना हो आप Y six seven four code use कर सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए। उसके अलावा मैं हमेशा सजेस्ट करूंगी गो विद रेगुलेटरी महापैक और बैंक महापैक प्लस, क्योंकि इसमें आपको बैचेस तो मिलते ही हैं, साथ में आपको मेरा द बिगर पिक्चर प्लस का बैच मिलता है जहां पर आपको Current Affairs, आरबीआई सर्कुलर्स और गवर्नमेंट स्कीम्स भी प्रोवाइड मैं करवाती हूँ, राइट। वाई सिक्स सेवन फोर जब आप यूज करोगे तो आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस भी यहाँ पर मिलेगी, राइट। अब this is my Telegram, you can join this, ये पीडीएफ मैं वहीं पर शेयर कर दूंगी। आज के लिए इतना ही, thank you so much everyone. Rishita, sorry that's not my call, वो मेरा कॉल नहीं होता है कि कौन से बैच को हम महापैक में इन्वॉल्व करें या नहीं करें, वो मैनेजमेंट डिसाइड करती है, तो ये नहीं है महापैक में, है ना। चलिए, all right, thank you so much everyone, take care, I hope the session was helpful, ध्यान रखिएगा एंड बाय बाय।